तो यहां पर आप देखेंगे एलवी फिनक की ब्रेंडिंग है और इसका मॉलीकूल लेम है डाइकलोफिनक एंग्जेक्शन तो दूस्तो इसमें एक परकार का मॉलीकूल पाया जाता है जो कि 75 एमजी में पाया जाता है एक एमल में यह इंग्जेक्शन है एक एमल में इंप्यू लाता है अगर हम एमर्पी के बारें बात करेंगे तो 25 रुपेस का एमर्पी है जो कि कंपनी इस प्रॉडिटी को बनाती एलबर डेविट चलिए दोस्तो आज हम इस इंग्जेक्शन के हम साइड इफेक्ट इसके ड लाइक सब्सक्राइब साथ में बैले कुछ दोवाएं को जो अप्लोड करते हैं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास मुचे चलिए इस वीडियो का करते हैं तो दोस्तों इस परकार के काट्टून में यह आती है मतलब पांच परका पांच इंग्जेक्शन आते हैं इ जैसे कि औस्टियोर्थराइटिस की प्रोब्लम होना या रुमेटाइटिस की प्रोब्लम में जोडों का दर्द आपके घुटनों में दर्द होना या गठीय की समस्चा इनमें इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखा गया है और इसके बेनिफिट के वाले में बात आपकी टांगों में दर्द होता है, घुटने का दर्द जा नहीं रहा है, या फिर आपकी कलाई में दर्द, गठिये का दर्द होना, या फिर आपकी नसों में दर्द होता है, आपकी गरजन में दर्द हो रहा है, किसी परकार आपके घुटनों में से कट-कट की आवाज आती यह इस परकार का दर्द है तो दोस्तो किसी परकार का भी दर्द हो वो बिल्कुल जड़ से खतम हो जाता है और से के इस्तमाल देखेगे हैं accidental की चोट की वैसे आपको दर्द होता है या accident हो चुका है या फिर आप कहीं पर गिर गे हैं आपकी महंदी चोट लग चुकी है वहा भी आप dichlofenic injection का इस्तमाल कर सकते हैं तो all over दोस्तों यह पूरे बोटिक एक्स्ट्रेक्चर के दर्द के लिए बनाए गया है dichlofenic injection अगा आपको कहीं पर भी दर्द हो रहा है आप इसको इंटल मस्कर लगवाएंगे तो दोस्तों आपको बहुत ही अच्छा इसका result दिखे आप भी होश हो सकते हैं पूरी बोडी को पर लाज चकत्ते आ सकते हैं आपको बेचैनी मैसूस होगी इस परकार के आपको डाइक्लोफेनिक इंग्जेक्शन के side effect दिख सकते हैं तो दोस्तों उससे पहले हम बताना चाहेंगे अपने मर्जी से किसी भी दवा झाल